नमस्कार छात्रों, Desirepoint के एक नए Video Lecture में मैं इसका सर हिंदी विषय के साथ आप सभी का स्वागत करता हूँ, जिसमें आज हम पढ़ेंगे सुमित्रानंदन पंत जी का जीवन परिचय। परीक्षा की दृष्टि से सुमित्रानंदन पंत का जीवन परिचय बड़ा ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये छायावादी कवि हैं और छायावाद के बड़े ही प्रसिद्ध कवि हैं। उस दृष्टि से ये परीक्षा की दृष्टि से बड़ा महत्वपूर्ण है इनका जीवन परिचय। तो इनका जीवन परिचय देखिए, तो देखिए, प्रकृति के सुकुमार कवि सुमित्रानंदन पंत का जन्म 14 मई 1900 ईस्वी में कौसानी उत्तरांचल में हुआ था। पंत जी हाई स्कूल की परीक्षा वाराणसी से पास करके प्रयाग के मेयोर सेंट्रल कॉलेज में प्रवेश लिया, किंतु 1921 ईस्वी में असहयोग आंदोलन प्रारंभ होने पर कॉलेज छोड़ करके साहित्य साधना में लगे। संगीत से प्रेम होने के कारण पंत जी 1950 में ऑल इंडिया रेडियो के परामर्शदाता नियुक्त हुए। साहित्य अकादमी तथा भारत सरकार ने इन्हें सम्मानित किया। चिदम्बराकृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार इन्हें प्राप्त हुआ और अंत में सरस्वती के इस पुजारी ने 28 दिसंबर 1977 ईस्वी को स्वर्ग सिधार लिया। तो इस प्रकार से ये इनका जीवन परिचय था। अब आगे देखिए साहित्यिक परिचय। तो इनका साहित्यिक परिचय है प्रसाद तथा निराला की भांति पंत भी छायावाद के आधार स्तंभ हैं। पंत के काव्य में जीवन की यात्रा के तीन, पंत के काव्य जीवन की यात्रा के तीन सोपान माने जा सकते हैं, या इनके काव्य को हम तीन श्रेणियों में बांट सकते हैं। पहला है छायावादी काव्य, दूसरा है प्रगतिवादी काव्य, तीसरा है अरविंद के दर्शन से प्रभावित काव्य। पंत जी के काव्य में मानवता के प्रति सहज आस्था है। ये नवीन, सुंदर, सुखी समाज के सृष्टि के प्रति आशावान हैं। विश्व बंधुत्व, भ्रातृत्व को पंत जी का काव्य उदात्त बनाता है। तो इस प्रकार से इनका साहित्यिक परिचय ये था। अब इनकी भाषा शैली देखिए। भाषा शैली में पंत जी की भाषा, पंत जी की भाषा चित्रमयी, अलंकृत एवं स्पष्ट खड़ी बोली है।
इनकी भाषा में ब्रज भाषा जैसी मिठास है। इनकी शैली गीतात्मक तथा मुक्तक शैली है, जो सरलता, संगीतात्मकता और अभिव्यंजना शक्ति से युक्त है। अब इनकी इनकी रचनाओं में वीणा, ग्रंथि, पल्लव, युगांत, गुंजन, युगांत, युगवाणी, ग्राम्या, स्वर्ण किरण, लोकायतन, कला और बूढ़ा चांद, चिदम्बरा, रीता, उत्तरा। फिर से देख लीजिए इनकी रचनाएं। वीणा, ग्रंथि, पल्लव, गुंजन, युगांत, युगवाणी, ग्राम्या, स्वर्ण किरण, लोकायतन, कला और बूढ़ा चांद, चिदम्बरा, रीता, उत्तरा। तो ये हुए जीवन परिचय तथा साहित्यिक परिचय और इनकी रचनाएं सुमित्रानंदन पंत की। अब हम फिर मिलेंगे आपको एक नए वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।